हमारे साथ में senior advocate doctor AP Singh हैं। सर, seema haider को लेकर आपने राष्ट्रपति से अर्जी दाखिल की है कि नागरिकता भारतीय मिले,
हमने जो याचिका लगाई है देश की महामहिम राष्ट्रपति जी का, सीमा मीना, वाइफ ऑफ सचिन मीणा, चार साल पहले जब seema haider थी और जब तलाक दिया गया था तो हैदर ने की ये दूसरी बीवी थी, सेकंड, इनकी पहली शादी थी, निकाह था। पहली बीवी से जो बच्चे थे उनको तो वो अपने साथ रख रहा है अभी भी, दूसरी बीवी के चारों बच्चों को छोड़ रखा है, तलाक दे रखा है। एक बात क्लियर कर दूं, अब तीसरी बीवी उनके साथ रह रही है। इसने तलाक जब दे दिया चार साल पहले, उसके बाद यह भी प्रयास किया सीमा ने कि इन बच्चों को तो अपने साथ रख लो, बच्चों के तो पिता का सहारा मिल जाएगा, क्योंकि दो हज़ार बाईस तक सीमा के पिता जीवित रहे। दो हज़ार बाईस पिछले साल उनकी मौत हो गई, उसके बाद बेसहारा हो गई, असहाय हो गई, और महिला है, चार बच्चों की मां है, तीन बेटियां हैं, एक बेटा है। सोचिए, और पाकिस्तान जैसी धरती से आना, जहां महिला को आपने देखा कई बार महिलाएं कहती हैं कि पायदान समझा जाता है, उसको ऐसी इस तरह से बातें हैं। तो ये जो है ये तो भारत में है। माननीय मोदी जी ने जो ट्रिपल तलाक वाला और माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ये काम किया, तो महिलाएं इस देश की सुरक्षित भी हैं, संरक्षित भी महसूस करती।
लेकिन ये कहां तक सही है कि जिस महिला को लेकर तमाम सुरक्षा एजेंसियां उनको शक है कि सिक्योरिटी को लेकर कुछ गड़बड़ी हो सकती है इस महिला के जरिए, अब उसको भारतीय नागरिकता कैसे दी जा सकती है?
इस देश में अदनान सामी को भारतीय नागरिकता मिली, आज भी अक्षय कुमार कनाडियन नागरिक हैं, दीपिका पादुकोण भारत की नागरिक नहीं है, रह रही है ना देश में। और ये तो नामी गिरामी नाम हो गए। अब आप आइए पचहत्तर साल उन्नीस सौ अड़तालीस सिटीजनशिप एक्ट के बाद की बात करिए, इस देश में हजारों पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, अफगानिस्तान के, अगर हिंदू मुस्लिम की बात कहें, करना नहीं चाहता मैं, लेकिन वो भी उनको नागरिकता इस देश के सिस्टम से मिली है। और वो तो उसने अपना धर्म परिवर्तन किया, नेपाल में आके हिंदू धर्म ग्रहण किया, हिंदू धर्म से प्रभावित थी, भारत देश से प्रभावित थी, भारत सरकार से प्रभावित थी, क्योंकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नाम आंदोलन मूवमेंट भारत में ही है।